तो Ramcharitmanas जो लिखा गया तो आपको याद होगा कि एक मस्जिद में लिखा गया था। इतिहास उठा के देखिएगा।
एक गुंडा अपराधी जिसने पूरे उस इलाके को लूटने का काम किया, Lalu जी ने उनको विधायक का टिकट दिया। और वो Ramcharitmanas पर जो अपना वक्तव्य दे रहे हैं, इससे बड़ा दुर्भाग्य कुछ नहीं हो सकता।
और जो आप सच्चा हिंदुत्व का सहभागी बनना चाहते हैं तो अपने पार्टी से जितना हिंदू मुस्लिम लोग हैं सबको निकाल दीजिए, भगाइए अपने पार्टी से।
Lalu जी ने पूरे राजद का अपराधीकरण किया है और एक अपराधी Ramcharitmanas पर बोलने का उसको कोई नैतिक अधिकार नहीं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। राजद विधायक ritlal yadav जो दानापुर से विधायक हैं, उनकी राजनीतिक भविष्य और राजनीतिक इतिहास की बात करें तो दबंग छवि है, बाहुबली वाला छवि है। अपराध से पुराना नाता रहा है और नाता भी ऐसा कि पूरे दानापुर और दियरा के इलाका में तूती बोलती है मौजूदा समय में भी। मौजूदा समय में विधायक भी हैं और बात ऐसा कर रहे हैं हिंदू मुस्लिम एकता, और साथ साथ इस एकता की बात में करते करते हिंदुत्व और हिंदुत्व से आगे बढ़कर Ramcharitmanas को लेकर भी बयान दे दिया। बयान भी रामचरित चरितमानस पर, और उसमें भी ऐसा बयान जो शायद आप कभी नहीं सुने होंगे। रामायण के बारे में, Ramcharitmanas के बारे में, हिंदुत्व के बारे में किस तरीके से राजद विधायक ritlal yadav बोल रहे हैं, जरा सुनिए। शायद आपके इतिहास मजबूत है तो कमज़ोर नहीं हो जाए, अगर कमज़ोर है तो याद रखिए और सुनिए, आप पढ़िए और समझिए।
उस वक्त मुसलमान भगा देना नहीं था हिंदू देश से, भगा देना चाहिए था। हम तो कहते हैं कि अगर जो आप सच्चा हिंदुत्व का सहभागी बनना चाहते हैं तो अपने पार्टी से जितना हिंदू मुस्लिम लोग हैं सबको निकाल दीजिए, भगाइए अपने पार्टी से। तीन तलाक कहाँ लाए थे? नहीं लाना चाहिए था आपको।
तीन जो मेन अहम मुद्दा है इस धरना का, जैसे आपका हो गया।
हिंदुत्व रात एक दूसरे को लड़ाने के फेर में आप पड़े हुए हैं, कब तक चलेगा ऐसा? एक समय जब आया था तो आप याद कीजिए, राम मंदिर राम मंदिर के लोग चर्चा करता है, तो Ramcharitmanas जो लिखा गया तो आपको याद होगा कि एक मस्जिद में लिखा गया था। इतिहास उठा के देखिएगा। उस वक्त हमारा हिंदुत्व खतरे में नहीं था। मुगल साम्राज्य जब इतना दिन राज किया तो उस दिन हमारा हिंदुत्व खतरे में नहीं था। जब पूरे हिंदुस्तान में नहीं और ऑल ओवर कंट्री में जब मुसलमान की ग्यारह साल की बेटी भागवत कथा की जब अपने आप में शील्ड जीतती है टॉपर आती है, उस वक्त कहाँ थे लोग देखने वाले? उस वक्त कोई कहने वाले नहीं थे कि मुस्लिम की लड़की आज भागवत कथा का जो एक दूसरे के बीच में प्रचार किया और उसको अपने आप में जो ग्रहण किया है, उससे भी बड़ा लोग है, उससे भी तो लोगों को सीख लेना चाहिए।
तो आपने ritlal yadav के Ramcharitmanas को लेकर, हिंदुत्व को लेकर दिए गए बयान को सुना है। इसी पर आज पलटवार करते हुए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष samrat chaudhary ने खुले तौर पर कहा है कि बताइए, कोई अपराधी, कोई गुंडा, कोई क्रिमिनल भला Ramcharitmanas पर कैसे ज्ञान दे सकता है, कैसे बोल सकता है। samrat chaudhary यहीं नहीं रुके, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि lalu yadav ने अपराधी को टिकट दे दिया और विधायक जी बनकर आ गए। lalu yadav और राजद ने अपराधियों को बढ़ावा दिया है। जरा सुनिए किस तरीके से हिंदुत्व को लेकर, Ramcharitmanas को लेकर samrat chaudhary ritlal yadav पर पलटवार करते हुए नजर आ रहे हैं।
देखिए, किसी का मानसिक स्थिति खराब हो और एक अपराधी Ramcharitmanas का ज्ञान दे, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या है। एक गुंडा अपराधी जिसने पूरे उस इलाके को लूटने का काम किया, Lalu जी ने उनको विधायक का टिकट दिया और वो Ramcharitmanas पर जो अपना वक्तव्य दे रहे हैं, इससे बड़ा दुर्भाग्य कुछ नहीं हो सकता। Lalu जी ने पूरे राजद का अपराधीकरण किया है और एक अपराधी Ramcharitmanas पर बोलने का उसको कोई नैतिक अधिकार नहीं।
तो आपने samrat chaudhary को सुना है किस तरीके से उन्होंने ritlal yadav के बारे में बोला है। खास करके Ramcharitmanas के सवाल पर साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि कोई अपराधी भला Ramcharitmanas के बारे में कैसे ज्ञान दे सकता है, हिंदुत्व के बारे में कैसे बोल सकता है। आपने खुद सुना भी है, दोनों आदमियों के बयान को सुना है। ritlal yadav क्या कुछ कहा है Ramcharitmanas को लेकर, हिंदुत्व को लेकर, उस पर पलटवार किस तरीके से samrat chaudhary ने किया है वो भी आपने सुना है। आप अपनी राय क्या रखते हैं, खास करके Ramcharitmanas को लेकर, हिंदुत्व को लेकर, देश में अमन और भाईचारे को लेकर, कमेंट करके जरूर हमें पहुंचाइएगा। दूसरी खबर को देखने के लिए Live Bihar के साथ बने रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।